शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हाँ तो बच्चों मुख्तार सिंग का नाम सुना है तुमने दुनिया में मुख्तार सिंग वो आदमी है जिसके नाम से शहर की पुलिस भी कांपती है और पब्लिक भी बाजार से निखल जाए तो ऐसा लगता है कि शहर में कर्फ्यू लगते हैं इंघए वाजर की अबमें हो जाते हैं बुखानी बंद हो जाती है कि अरे फिर क्या आज उसकी मौत आए ठी जो हम से उलच गया वह ऐसे कि वह आइसे कि सरदिक की तरह वो सारी दुनिया शेक्सस लेता फिरता है yes दुकानदार वों से डिटे छेवालों से ठेट फटनी वालों शेथ आज ons च्ञाने जिस किस बात का सट उन्पेग चलने का टेक्स आच्छा रए हमने और लोग तो सड़क पर चलते हैं उनसे क्यों नहीं टेक्स लेते हैं हम ही से क्यों ले रहे हो कहने लगा तुम्हारी टांगें ज्यादा लंबी हैं सड़क ज्यादा घिस्ती इसलिए टेक्स देना पड़ेगा बस इसी बात पर हो गया मामला शुरू छूड़ते उसने हमारी गर्दन पकड़ लिए फिर फिर क्या जो हमने टंगड़ी लगा कर कईची मारी और घुमा के जो हाद दिया चारो खाने चेत आखें फिर गई मोचा छाग निकल लें लग्या फिर क्या हुआ कर लो इतने मैं क्या देखता हूं कि उसका कुता वहां चल अबर शेर से भी बड़ा वो मुझे देखके गुराया मैं उसको देखके गुराया फिर वह भी अपने मालिक की तरह मेरी करदन के तरह लबका लेकर इससे पहले कि वह अपने नाखोन मेरी गर्दन में डाल सके मैंने अपना हाथ उसके मूग के अंदर डाल के जो खीचा है जो शरीर के दो टुकरे हो गए को को कि अपने कर दो खो का हो गए। कै पर थे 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 भाग बखोने, अदे भागे i अदे आदे हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किल de कुर कर दो कर दो कर दो कर दो क cricket क्या दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किकर, व्हा लू। का आप कियो रहें कलूप है क्यों है क्यों हुआ है के अरे मालूमें आद बादार में क्या हुआ क्या हुआ हुआ है कि मुहतार सीफ का नाम सुना है तुमने है नहीं सुना हरे क्ला अ फिर क्या सुना है तुमने मुंक्तार भन है जिसके नाम से पुलिस भी ढ क्यों है और पड बीट्ट बाजार से एक बार गुंदर जाे सो अ schwal wordt इसे लग कि शहर अभी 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 अचाचू तुम्हा दोस्ट चला गया अब बहाद आजाओ चला नहीं गया भाग गया है साल डरता है अमसे तुमसे तो सारी दुनिया डरती है पर तुम आलू लेने गये थे हाँ वह तुम है भूली गया भाभी बस जू समझो यह उगया और जू आया गया वाग वहिए है करुछ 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 अरे चाची क्या बात है यहां तो मिला लगा हुआ है आरे तुम्हें नहीं मालूम रामदीन के घर बच्चा होने वाला है अच्छा वर तुम जा रहे हैं साइद हमारी जुरूरत पढ़जा तुम्हारी जरूरत अंदर नहीं बाहर है हो सकतर के सामी की मदद करो आए फोर वे कि अ आ ही हो ओई आया राम दिन तुम्हारा तो यह पहला बच्चा है ना यहां देखो दस बच्चे पैदा कर चुका है दस बच्चे तुम ने और क्या अरे दूला नहीं बने तो क्या हुआ दूलों का हाथ पकड़के ऐसे मौकों पर हमी तो बैठे हैं घवरानी की कोई बात नहीं बेटा होगा बेटा मुक्तार सिंग का नाम सुने हो नहीं लो फिर क्या सोने हो दुनिया में अडे मुक्तार सिंग वह आदमी है जिसके नाम से शहर की पुलिस तो क्या पबलिक भी कामती है शहर से निकल जाए तो ऐसा लगता है कि शहर और करो जाए वगोडन यंजार वाए तो मुक्तारी कर दो रहे हो जो बाप क्या बेटा हुआ है क्या एड़े बाप के फ़के नहीं हुआ है अन्यार्ट की घर में बेटा हुआ है कि अधिए आधिए यहां थे नीदे टुपले करके बहुत दुगा है कि अधिए कि कि कर लूब ले आया अधिए गया थे अलू लेने नाराण ने कचालू बनाकर भेज़ दिया यह देखो अधिए भगवान नारायन ने तुझे मारा क्यों मारा यह भी तु सुनो रामदीन के गर बेटा हुआ उसकी खुशकबरी सुनाने लगा तु उसने लेकर रापट मार दिया बताओ यह भी कोई बात है तु फिकर मत कर तेरे बड़े भी आएंगे तो मैं उनसे नारायन की बात करूंगी तोड़ते हैं चोटे-चोटे बच्चों के साथ गोलियां खेलते हैं पतंग उड़ाते हैं और जब कुछ वक्त बच जाता है तो नमक के धेले उठालाते हैं लोगों की जखमों पर अगड़ने के लिए लारायन बचार के फंदरा साल से कुछ बच्चा नहीं हुआ है और यह मां पहुंचीगा ढोल बजाने के लिए कर लो आज तो मैंने शिकायश सुन लिए लेकिन दोबारा नहीं सुनूगा क्या करता हूं मैं चाचू तुम्हें वही किया ना जो दूसR करते हैं उस्ट form खुषदे क कुछ एक। बीजुबा रहए राइविट पर तुमधे लुगाई बे मार्युदवे को छोड़के जा सकता है निव में भावी को छोड़के जा सकता है। ऐस आज Moo मस्दूर का है में वे बोनस्चाइराथ मजदूर का हक है मैं खुद भी यही मानता हूँ मैं इस मिलकर नया मालिक हूँ और तुम्हारे सब हक मानने को तयार हूँ तुम लोगों का लीडर कौन है जिससे मैं बात कर सकता हूँ शामू बढ़ो आप लोग एक महीने का बोनस मांग रहे हैं मैं दो महीने का देने के लिए तैयार हूँ शर्थ सिर्फ इतनी है कि काम इसी वक्त शुरू होना चाहिए लेकिन हमारी एक मांग ऐसी है जो शायद आपने नहीं पड़ी है काम सी मांग आपने जो कारखना खरीदा है उसकी तमाम मशीने या तो पुरानी हो चुकी या उनमें जंग लग चुका है किसी वक्त भी कोई हाथसा हो सकता है किसी मजदूर की जान जा सकती है और कि इसल्हें मांग है कि उन मशीनों की जगा नहीं मशीने लगाई जाए यहा नहीं मशीने लगाने के लिए वक्त चाहिए और वक्त हेनई पास। है अगर अमीर के वखती है तो मजदूर की भी जान की कियमत होती है जब तक आप की एंगी मशीनी नहीं लगेंगी आपकी फेक्टरी में चाहिता है। छाहिए कि आप लोगों को क्या चाहिए कि आपके लीडर को हर्ताल चाहिए मैं मिलका मौली को मुझे काम चाहिए अब मैं आपसे पूछता हूँ आपको क्या चाहिए भूक या पैसा हर्ताल या बोनस तो फैसला हो गया जिन लोगो बोनस चाहिए वो अंदर जाए और जिन लोगो हर्ताल चाहिए वो पार रुकें अब बूद्जा अब बदलने की मान तो आपने की थी और आप ही मैं भूला कुछ नहीं सिर्फ अपने बच्चे यादा गए मैं अपनी जान पर खत्रा लेना को मन्जूर कर सकता हूं लेकर बच्चों की भूक नहीं बच्चों की भूक नहीं जमाना सच मुझ बदल गया पहले नेता आगे चलता था और जनता पीछे और अब जनता आगे चलती है नेता पीछे रेस के पुराने खिलाड़ी हैं आप मगर आज चुक हो वेशानी सिट मैं अभी-अभी मिल देख क्या रहा हूं पूरे पंद्रा लाख एक लंग्रे घोड़े पे लगा दी हैं आपने रावत हमारी जिन्देगी गुजर गई है रेस के मै आपने रावत हैं और तुम नए रंगरूट हो इसलिए जानते नहीं जो लंगड़े घोड़ों पर जीतते हैं ना वो बहुत जीतते हैं और तुम्हें तो यह भी नहीं मालम कि हम खेल कौन सा खेल रहे हैं रावत मैंने ये मिल सिर्फ कपड़ा बनाने के लिए नहीं खरी दी कि इन लौरियों में वो सोना लदा है जो हमारे डोंगरी के गुदामों में बंग था और किसी वक्त भी पुलीस के हाथ लग सकता था अब वोई सोना इस मिल में तयार कियोवे कपड़ों की कोक में छुपा कर मुल्क के कोने कोने में पहुचा दिया जाएगा आदेजाग आदेजागा अईगा पहुचा आदेजागा वदेजागा कर दो दो पोजब घजए वे नहांत, कर दो पुम है कर दो दो पर सिंग कर दो दो फ्यान कर दो फिहांत, कि अब्सित आंग कि नह कि यह, मैं रहिए बमड़ में जी जान मैं जळतन आ इँ मैं जो कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ मजे दोक्टर, डोक्टर इस क्या पर दिया तो पले रशाम बागू, विरे जड़े, विरे चे काम देजिए असला बुलना कि निशे मिरे हाथ घड़ गए, डोक्टर बाया, लेट जो करवा लेट जाओ लेट जाओ अपने दिल के अंधेरों में अपने खुदा को ढूंड रहा हूं और उससे पूछना चाहता हूं कि या आल्ला तेरे करम की बारिश होती है, तो मुझ जैसे गुनागारों पर क्यों होती है और तेरे कहर की बिजली तूटती है, तो ऐसे फरिश्टों पर क्यों तूटती है कुझे आथ काटने ही थे मेरे हाथ काट डाले होते हैं उन हाथों को क्यों काट डाना जो ऊड़ते हैं तो त mlb के दूआँ वह उड़ते या दूसरों कीalin बचाने के लिए उड़ते अरे मुन्नी बिटिया दूद लेजाओ दूद लेजाओ आके लो भैया जी नहीं भैया अब हमें दूद नहीं चाहिए अरे काहि नहीं जाहिए माजी कि खार में जितने पैसे थे सबस living की युक मिलाज मि अरे अलो माजी अगले मैंना दे दे ना तंखां मां तना गा झाल का से आएगगी इस अब दूद नहीं हाए और दूद पहां कि दूद कर दो कर दो कर दो कर दो अनыл हाँ, कॉ जढूस ? एगे वाली ? जाल, हड़ोजो, हड़ोजो लगा! लगा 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 दर लिकाल है विले एले लाद आ यह लिवर अपी बाइद एक चिलू दूद के लिए मुनी के आँक से जवांसु गिरे मुनासमों का बोज इस बोज से कहीं ज्यादा था आप घर जाए भईया चलिए गर जाए ये बोज मैं उठाऊगा आज के बाद मुन्नी को चुलू पर दूद क्या जिंदगी में किसी चीज के लिए नहीं रोड़ा पूड़ेका लीए लवनी दूद जितना पीना पिले श्ष। डॉक्तर अंदश हैं आपने ऐसी हालत में बोज उठा कर अच्छा नहीं किया आपके जख्मों के तांके उखड़ गये हैं मेरी राय में आप दुबारा ओपरेशन करवाना पड़ेगा और वो भी किसी बड़े डॉक्तर से यह ओपरेशन के लिए कितने पैसे लगें दॉक्साब कम से कम 500 रुपर यह 500 रुपर हम कहां से लाएंगे पैसे में लोगा पापी पैसे में लोगा कर दो दिल तो देते नही दिल तो देते नहीं कहती हो सवाल अच्छा है दिल तो देती नहीं कहती हो सवाल अच्छा है वो लग बांद के रखा है जो माल अच्छा है दिल में लापों खस में खातर जब जब घमाते है जूटा गाता करते हो हम मान जाते हैं दिल में लापों खस में खातर जब जब घमाते हैं जूटा गाता करते हो हम मान जाते हैं जब चाहा सनम जब चाहा सनम हम को बहला दिया यार ये कमाल अच्छा है दिल तो देती नहीं कहते हो सवाल अच्छा है अच्छा दिल तो देती नहीं जब मेरे भाइया की जान बचा लिजे उसके आपरेशन के लिए 500 रुप्य चाहिए तो याज़ा जो पांच्छ रुप्य है पांच्छ रुपई है अगे नहीं परिश्य के मैं मेरे भाइया की जान बचकती है लेकिन तुम्हें देने के लिए 500 रुपए नहीं है मेरे पास देखो मैं एक सीधा साधा कारखानेदार आदमी हूँ सारी दुनिया की जिन्दगी और मौत का ठेकदार नहीं हूँ मैं और रही तुम्हारे भाइया की बात भूल उसकी थी नुकसान मेरा हुआ हजार रुपए का कपड़ा उसके खून के दबों से बर्बाद हो गया तो कोड़ी का नहीं रहा और मशीन उसकी मुरॉमत की पैसे वह ल closing मेरे लिक खाला नीचे आप बीच में यम्राज तलवार लेकर मेरे भाईया की जान बचा लिजे मैं आपके पाउं पड़ता हूं भीक मांगता हूं सिर्ची मेरे भाईया की जान बचा लिजे बनवारी ले जाओ इसे और वह बोर्ट दिखा दो जो हमारे गेट पर लगा है कुट्तों और भी आपके जान बचा लिजे सिर्ची मैं आपके भीक मांता हूं सिर्ची िकल अभी और यहांते अब चोर बन के आव तरक्य करतार सबस्ता करने के कि लिए चाहिए अब भी वह है तो जवाब ही वह यह तो तुमएं रुपए देनी के लिए मेरे पास यांजते दूलत के एक जलते हुई जुलसते हुए याज के लिए मैं पानी के जिर्फ दो भूम स्टक्राइब आगें पेली करने यह सब्सक्राइब.. जहां को रहे हां यह उगी जिसले मेरे खर जुटे है जुक मुल्जिम कलू अडालत तुम्हें शहानी सेट के घर में चोरी और एक बावर्दी पुलिस आफिसर पे हमला करने के इल्जाम में नौ महीने कैद बामुशक्त की सजा सुनाना चाहती है तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है येस यार अनर नौ महीने की सजा जो तजवीज की है मुझे बहुत मानिखेज मालम होती है नौ महीने गुजरते हैं तो बच्चे का जनम होता है नौ महीने के बाद कलू का भी दूसरा जनम होगा बच्चा गलती करता है उसे सुधारने के दो तरीके होते हैं एक तो उसे प्यार से समझाना सिखाना दूसरा उसे मारना पीटना सजा देना कलू की ये पहली गलती है जिसे नजर अंदाज भी किया जा सकता है माफ किया जा सकता है मगर नहीं किया जा रहा मेरी राय में अदालत इसे सजा दे के इसका दाखला स्कूल में नहीं सीधा यूनिवरस्टी में करा रही है यूनिवर्स्टी में कदम रखते ही इसकी मुलाकात होगी जर्म के बड़े बड़े प्रोफेसरों से सारे प्रोफेसर अपने अपने मजमून में माहिर होंगे और जब तक ये भी उन जैसा माहिर नहीं हो जाता प्रोफेसर चैन से नहीं बैठेंगे और नौ महीने के बाद जब ये जेल के गर्व से बार निकलेगा तो कल्लू का दूसरा जनम हो चुका होगा तरह तो कि अधर चार कपड़े नहीं थो ये बरतन कभ मांचों कि महरानी जी जल चोटी कहें की क्या किया है इसने इसने किया चोरी और क्या करेगी जो कुछ तुमने से सिखा रखा है नहीं मा मुझे बहुत भूग लगती इनके जूटी जाली से एक टुकरा रोट डिगा लिया मैंने चोरे ने की मा मैंने चोरे ने की ये जूट कह रहे है अहां मैं जूट बोला हू तेरी मा सती सवित्री है और तेरा चाचा युदिश्टर के उला मैं चाज को कुछी के रा, मैं चाज लू कुछी के रा जाल, हज जी हाज से भावी, मुनियो ले जा तुने इस फूल यसी बच्ची पहाद उठायना रहा ह। कराम, लोग से, बट één किया जाल है? वाजो है और जाटाव कांजा रहे हैं पर्खुदार, जा कहा रहे हो? वहीं जा रहा है अपने पुराने दोज साहने सीट के पास उसका पनाएक तो फून करने के सारे सामान यह है मौजूद था ये लो इंगिलिस पिस्तॉल और ये रहा राम पुलीश चाकू जो पसंदो उठानू कल्लू एक बात बताते जाओ जब शानी सेट मर जाएगा और तुम फासी के तक्ते से लटकते होगे उस वक्त तुमारी भावी और मुन्नी का क्या होगा पेटे अपने दुश्मन को मारना है तो उसे उसी के हत्यार से मारो और सानी सेट का हत्यार है सोना क्र चाई पिर बता तुम होगे जाना है प्रश तुम के पहले दिए से वक्ते से आपने टेंदों इसका दो उसे लगकते जाएगा प्रीवलेफश्वतू रसंगी उसका दानी से लगप लगने वेजादू जजाएगा झाल झाल कालू चल जल्दी कर अंदर बैच आप रोच चलिए मैं बाद में आता हूं इस मिल से मुझे पुरा नहीं साब चाहना है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है इस वादमी जिसने मेरे मिल में आग लगाई किर्वतार कर लीजेए आग मेरी तरफ से तुम्हारे खिलाफ जंग का एलान है शानी सेट आज के बाद तुम्हारी मौत की तरफ उठेगा अगर हिम्मत है ता बदा दो इन पुलिस वालों को की आज तुमने क्या खोया है और मैंने क्या पाया है मुझम कलू तुम्हे शहानी सेट के मिल में आग लगाने के जर्म में अदालत दो साल कैदे बामुशक्त की सजा सुनाती है जालिम ने बड़ी सजा सुनाई दो साल जिस रास्ते पर शानी सेट में मुझे ठकेला है उस रास्ते पर कई और अदालते आएंगी कई और जेले आएंगी मेरे पीछे घरीबी की काली अंधेरी रात की सिवा कुछ नहीं लेकिन मेरे सामने दौलत का सुनाईरा सूरच चमक राज मुझे बुला रहा है यूं समझ लो कलू से कालिया का सफर शुरू हो गया चलिए आप कलू की भावी क्या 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 तर्व यह पीचे काम कर दिया यह पूछे काम किया है त्य है उसने हमारी कंपनी के लिए एक ही दिन में लाखों रुपाई का फाइदा और उसे हमने अपना चौथा पार्टनर बना लिया है एक ही दिन में लाखों का फाइदा मेरी कल्लूने मैं समझी नहीं आप सिर्फ इतने ही समझे कि हम लोग जहरी हैं हीरे जवारा सोने का काम करते हैं आपके देवर को हमने पहली नजर में पहचान लिया था कि यह सर से पाउं तक सोने का बना हुआ है वो तो है कि यह देखिए कि यह सब क्या है यह रुपए कल्लू की कमाई के हैं और यह दो चाविया एक आपके नए घर की और एक नए गाड़ी की पार्टनर बनने से पहले कल्लू की दो शर्त कि उसकी भावी जोपड़े नहीं रहेगी और चल्ले फिरने के लिए अपने टांगे नहीं तोड़ेगी तो आप एक काम करिए अपने नए गाड़ी में बैठकर अपना नया घर देख लीजिए तुने कल्लू को क्या से क्या बना दिया एकी दिन में भगवान उसे काम में तरकी और कमाय में बरकत देना है जिस ताली पर तुमने आत रहका है वो ताली मेरी है तुम्हारी कैसे होगे यह दुए तुम तो लाइन में नहीं हूं। हम जहां काड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। कि अधिया थाली पर तुमारा नहीं हमारा नाम लिखा है काना तुम हम भी वह जो कभी किसी के पीछे नहीं कड़े होते हैं जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है नमर दार बर्दे ताली कि अधिया थाली तुम होते हैं कर दो कर दो कर दो जितनी ये सलाख तुझ से तुम्हा है कालिया सब कुछ कर सकता एक नहत्ते बेवार नहीं कर सकता कर दो कर दो कि अधार आपके हुकम के मताविक सब कैदियों को बाहर खड़ा कर दिया गया है आरहा है सलाख जेलर तुम्हें कैसे मालूँ अब जेलर और कैदी का रिष्टा मिया बीवी की तरह होता है शादी की काम्यावी के लिए एक दूसरे को जानना और पाजनना बहुत जरूरी होता है जानना बेटे वह चार सीड़ियां उत्रेगा और रुप जाए प्रुप अपनी पतलून की जेब में हाथ डालेगा लेकिन जो सिगार वो डून रहा है वो उसे अपनी शट की बाई जेब में मिलेगा वो सिगार को अपनी दांतों से चबाएगा और थुक देगा अब माचिस से सिगार को जलाएगा और दिया सलाहिया की गिरेगी मेरी पीट पर काईदी नमबर 602 है अधिर है अधिर जुका कर बात करो यह सर किसी इंसान के सामने नहीं जोग सकता जेलर साहब जोगेगा तो उसकी चॉगट पर या उसके दरबार में जुकेगा अधिर मैं ऐसे ही सरों की कदर करता हूं लेकिन तुम्हें बता दूँ कि जो तुम दूसरी जेलों में करते रहे हो वो मेरी जेल में नहीं हो होगा तो तुम्हें बहुत अफसोस होगा कि यह हुआ तो क्यूं हुआ मैं तुम्हारा पूरा रेकॉर्ड पर चुका हूं तब तो आपको यह भी मालूम होगा जेलर साहब कि हम जिस जेल में जाते हैं वहां का जेलर यह तो अपना तबादला करवा लेता है या फिर लंब जेल से संगीन से संगीन कैदी जो बाहर गया है उसने तुम्हारे उस दरबार में द्वा मांगी है तो यहीं द्वा मांगी है कि अगर दुबारा जेल जाए तो पीर सिंग की जेल में न जाए अज़िए कि अए आपने खाना नहीं खाया आज फिर किसी कैदी ने भड़का दिया है क्या हाँ है कैदी बहुत बद दिमाग बहुत तमीज बहुत बे लगाम जैसे कोई आवारा आंधी होती है बस समझ लो काका मुझे इस आंधी के मूँ में लगाम डालनी है एक बार पहले भी तो ऐसा ही कहती आया था आपने उसके मूँ में लगाम तो डाल दी लेकिन जाते हुए वो अपने सु नहीं भूल सकता कात्रा कभी नहीं भूल सकता मेरी एक ही तो बिटिया थी तीन साल की नगी सी गुडिया जिसे वो जालिम उठाकर ले गया लेकिन मैं यह भी तो नहीं भूल सकता कि मैं जेलर हूं और मेरा फर्ज है अदालत ने उन्हें संगीन सजा दी है तो उन्हें यह बता दूंके संगीन सदा क्या होती है ताकि एक बार वो जेल से बाहर जाएं तो तुबारा जेल में आने का नाम न लें कि शैशन कोर्ट में तुम्हारी अपील मंदूर हो गई है और मैंने तुम्हारी रहाई का हुगंगारी कर दिया है तुम जा सकते हो बड़ा अफसोस हो रहा होगा आपको जेलर साब मुझे सुदारने का वक्त नहीं मिला आपको अब नहीं मिला तो आगे मिल जाएगा तुम जिस रास्ते पर चल रहे हो कालिया वो यहीं खत्म होता है तुम अगली बार आओगे मैं तुम्हें यहीं मिलूंगा तब जो तालीम इस वक्त अधूरी रह गई है वो पूरी हो जाएगी अधिक अजलर साब यू समझ लीजे कि हमारे और आपके दर्म्यान जो बाजी शुरू हुई थी वो थोड़ी देर के लिए रुप गई है खेल जब फिर शुरू होगा तो मोरे हम उसी जगह से उठाएंगे जहां इस वक्त थरे हैं हुआ है हुआ क्यों हुआ है हुआ है कैसा रहा अब कर अड़ेकर लेकिन भावी को पाता तो नीचला यह जानती एक तुम अमेरिका गया हुए है अमेरिका से लोट रहे हैं यह को तुमारां समाए इसमें भावी के लिए सारिया और इसमें मुन्य के लिए फ्राक और खिलोर भरे हुए चल्ड नियॉर्क से प्लेन आगया माजी सब आते ही होंगे यह यहां तो कुछ भी तयार नहीं है खाने की मे Sugar नंगी पड़ी तो आते ही कहेग जहाएगा वहँए भुआ भूक बहुत ही है जैब में पैसा हो ऐसब कुछ मिलता है नहीं मिलता तो इसमारे हाथ का पका हॉआ खाना नहीं मिलता लो वो तो आप ही गया रामो जल्दी से में सयार करो राती का समान ले आओ अच्छा जी लो भवै तो रोज वुलया जाता हूं रोज विलायत से आता हूं अब की वारत लिए के लिए तब तुम थी तुम्हें तुम्हें बिना हां गर में दिन यह लंब में हो जाते हैं मुझे बताओ खाने का इंतिजाम किया तुमने उखा चला रहा हूं अमरीका से बाभी वहां सब कुछ मिलता है नहीं मिलता तो भाभी के हाथ का चीज़ें किया है हम आरे लिए पहले पढ़ी है तुम और ले आये हो आरे तुमारे लिए थोड़ी ना तो भाभी अपने शौक के लाता हूं जो तुम्हें पसंदों पहन लेना बागी मुन्नी के देश के लिए रख देना और तुम्हारे दूलन के लिए कुछ नहीं रखो मुन्नी तो बाद में डोली में बैठेगी उससे पहले तुम्हारी शादी करूँगी मुन्हें कितना चाओ था तुम्हारी शादी का खबरदार भावी आंक से एक भी आंसु कि रहता हुआ पानी की से पूंद के लिए में पने सारा खुन भा सकता हुआ है यह दुख्ये नहीं शुक्र के आंसु है करें कि इंख अलोंड बांजां यह ग्रिक बात बताओ ऐसा कौं सा पेड़ है जहां से तुम इतनी दॉलत कर लाते हो सजपाव बावी इन एभी मेरे पैसे किसी पेड़ से नहीं आते हैं एक खान से आते हैं सोने की खान से जंती वह खान कहा है कहा है मेरी भावी के पाउं के नीच्छ तू कभी नहीं बदलेगा यह कुछ नहीं भावी यह तो सिद्धा साधा पिस्तोल है इसका तो लाइसन दिया मेरे पास यह देखो यकिल नहीं आता तो यह रहा हुआ है अब तो विश्वास होगे जितना विश्वास मुझे अपने भगवान पर है उतना ही तुझ पर मेरी सारी दुन्या सारी जिंदगी विश्वास के इनी दो खंबों पर खड़ी है कवान है यार बाहर पूर्ण माशी की रात के लिए और तुमने अंदर ऐसे अंधेरे करते हैं तुम्हें नहीं मालूम आज क्या अंधेर हो गया है एक बार तो रिवल्वर देखकर भावी काम गई और मेरे पसीने पसीने हो गया आज तुम्हेंने किसी भी तरह चूटी मूटी कहानी सुना कर भावी को छलावा दे दिया लेकिन सच्चाई की बजार में चूटे से कप तक चलते रहें समझ गया आपको धर्म और कर्म की विमारी हो गई अंतर आत्मा में बेराग और त्याग की तरंगे उठ रही है काम कीजिए जिराथ छोड़िये राजमाहिल चोड़िये और हाथ में उठा लीजिए रिवाइलवर कीजिए के भीक का ठीक रहा भूल जा तुम्हारों के भाई था जिसके पहले हाथ कटे फिर जान गई सिर्फ पांच सुर्पाओं के लिए कि दीनिम रहे पर असदा कीजिएौति लिए को किसी इसकूल से डाल दो किसी जितिमग़ खाने में हिंदुस्तान में एकानों के कोई कमी मैं Оप अ भवर्दार जो आदो में उन्च्मक धान जब टक मैं जिन्दा हूँ उन्यको कोई यतिम न करते समझे स्जब डूब सब्सक्राइब के बात नहीं यार ये काट देखो ताजमन में पार्टी है जीतनगर की राजकुमारी आ रही है उसके गले में खास हीरा है अगर वो हीरा तुम्हारे हाथ लग जाए तो तुम्हारी जिन्दगी की हर रात पूर्ण मासी की रात बन जाएगी मैं तयार हूं शानी सेट जो लोग लाखो रुपए के हीरे ने ले जाते हैं रावत उन पेशे का धो भी नहीं लगना चाहिए लबास से वह ऐसी लगा रखी है जैसे मांगी हुई हुआ हम जहां जा रहे हैं रावत पहां शहर के बड़े-बड़े रईस आएंगे पुराने राजा आएंगे नए अमीर आएंगे दौनत के उस मीना बाजार में तुभारे जैसे ठक भी आएंगे और सब की नजर उस हीरे पर होगी मगर आज हमेशा के लिए वह हीरा मेरा सिर्फ मेरा बन जाएगा घज के लिए याज भी आएंगे लिए अराजा आएंगे कर दो कर दो जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है बचना सका कोई आये कितने हैं नंबे हैं मेरे हाथ इतने जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है क्यों नहीं जानी तू ये समझता काम नहीं ये है तेरे बसका क्यों नहीं जानी तू ये समझता काम नहीं ये है तेरे बसका होश में आजा ठ्यान किधर है जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है मेरी तरफ जो उठा है तन के कठके वही हाथ गिरा बतन से सामने आए किसका जिगर है हाँ सामने आए किसका जिगर है जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है मुझे खबर है जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है पचना सका कोई आए कितने दंबे है मेरे आथ इतने जहां तेरी ये नजर है अरे देख इधर यार त्यान किधर है ये लिए मेरे ठीज ये नजर है हीरा मेरे हाथ से निकाल के कौन ले गया कौन है इस जिस हीरे पर तुम्हारी नजर थी वह अब मेरे हाथों में कौन है तुम्हारा बाप जिसे तुमने खुद पैदा किया कालिया कालिया यह कालिया कौन है आप घवराई नहीं कालिया जो भी हो शहानी सेट हीरा 24 घंटे के अंदर मैं आपके सामने पेश कर दूँगा 24 घंटे के अंदर रावत तुम वह हीरा मुझे लाके दो मैं वादा करता हूं यह कुर्सी मैं तुम्हें दे दुगा यसे हासिल करने के लिए तुम्हारे कई साथ ही जान दे भी सकते हैं जान ले भी सकते हैं इस फ्लैट का कौना कौना च्छान मरो पुहीरा तुम्हें यहीं मिलेगा क्याओ कौना च्छान बादा तुम्हें उत्याओ कर दोखवादा कर दो तुम्हें खुम्हें चारूल झाल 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 तुमने कुछ देखा, अरे हम तो बहुत कुछ देखता है साब, बहुत कुछ यह हाथ, तो जूतों पर चलते है लेकिन नजर उपर नीचे हीदा रूदा और आठों तरब भंटकती है, कल रात तुमने कोई खास चीज देखी, अरे देखा तो है साब, लेकिन यह ज़वान फ अब तो ही लेगा अरे यह तो हाथ ही लाने का अफीज है साब जबानी लाने का फीज तो ज़रा और नीचे यह ना अब कल रात एक गाड़ी आकर वहां रुका उसमें जो आदमी थे उनकी नजर आपके फ्लैट पे था पस में आपके लाट बंद हो गया आप नीचे आए गाड़ी में बैटा चला गया पिडिश ऑपिर अनण लोग उतर और आपके फ्लाट में जबरदश घुण कि थोड़ी देर बाद उन लोग भी नीचे आए अपनी गाड़ी में बैटा और आपके जिसाथ चला गया कि तुम्हारी इस बाद के लिए कि जो पचास का पत्ता अब जल्दी से बेटे नंबर भी बता दें अब नंबर है नंबर ढूंड़ राएं साथ नंबर सुना खोपडी में धिमाब होता है धिमाग में लाखों-छेद सुसरा नंबर पता ने किस छेद में जाके च्फब गया अब आपके तो बाद निकल निकल गया साथ निकल गया मरेश 9067 अब तो निकल निकल गया तो अब तुम्हारी यह गुरिया बहुत पसंद आई तो यह गुरिया नहीं है जादू की चीरिया है हवा में उर्थती है सर ऐसा माल मार्केट में रोजोज में आता है फौरां खरीद लीजी ए ए पहले हम इस गुरिया की गोद में बैठेंगे करषप करते हैं विर देखिंगे विलगे यॅथ चाहबी तूमाइये और पी आखि च्ञाह का इसे चलती है जबार्क जबार्क जब followed कितल शतमा मार्क वहती बह्या लुक्रॉंत एवी फुली स्मूफ इस्टार्ट हवmmб श्मूधन से एक चोटी सी बात और बता दीए परमाये तुमारा काञ सब आप कलराती एगारी डाडे शोरूम से ले गयात अाँ-अ-अ-अ-अ-अ-अअ आप सप्क्रेद वह अमा आपको नहीं पता सकता हा यहाँ। नई बताश तुम अरे, निए जोरूम है, है है! गारी दोखो! तुम पागले! शहोते, है! गारी दोखो! पाली साथ जोर देट जोर देट, जो ले जोरूरी जोरे पाल खार जोरूआ हो क्या? भाइसाब हरे भाई साप मुझे छोड़ते हो अरे... God Bless Me. Please. Police. Police. भाई साम, कहो कहा? मुझे कहाँ बढ़ादधानलिया? मुझे फ़्रातएंदगे तुछी कहा हुआं? जो जाइ, ठीकें मुझे भाई साहें। आरे! बड़िग का साली आए. बाटर्प्रूम कड़ी है, लोरुखन बटीने, बटीने, बटीने बत्पीर है, बटीने, ब wünस्त क्डीने भीशेया वह बचा अरे शट गई बहुआ है दो बटीने, बटीने when pop अरे, अरे, जठ अधर ऊधर औरिफ से गोट्स दाइए आखें! अरे! यहरी वास कैसा हाई? अरे रुधा दर्मार के मार दिया! डर्वादा क्या भाइया? अरे! वक्ति सलक गई! तर्भाण गई! यहाा! बीटीफल ट्राइम! तर्भाण वाहाई! ले तेन पुल! पुबबबबबबब, क्याने केंगी नीचे? बिर जाहिए किर म सकताइस चांडे मज है, मजब को जानदे मजब को लें हुपी, हाँपी… हादे, कात ह printed, काल गया जान दे, रुप, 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 रुप हाँप कात… है बजा जट्ट्ocy मसा जान अचत्र कर दो ऊकर जाँए रमस सब्सक्रादाद। कि अच यद्लिंगा अपनी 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 अपने मैडम का अउनली एडम हूँ अलिप इनग नादम का अपने मैडम के उनली एडम हूँ बदाव कान था वोने तो नंगा कर दूगा इस गाड़ी कि था पाततों पाततों आड़ना तो जातों ऐसाना आड़ना चानी जेका आड़ना है भी कात्व घावत凌ल्ट रावत凌ल्ट अन्यात रावत凌ल्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अए कर दो आज के बाद अगर तुमने उसे बाहर से भी देखा तो तुम्हारी हालत बिलकुल ऐसे करते हैं वह पर चत नहीं होगी नीचे जमीन नहीं होगी और बीच में जो तुम्हारे जिसम के पुर्जें कागस के टुकड़ों की तरह हवा में उड़ते नजर आई समझें होगी अवगा है में वहरा में अब जो हीरों की किमत जानते हैं वह उन्हें सूफों के गड़ों या बिस्तर के तक्यों में छिपा के नहीं रखते की अपनी जान से लगा के रखते हैं कि अच्छिए कांट मुझे वो हीरा चाहिए और तुम ला सकती हो वो हीरा कौन सा हीरा जिसके लिए मेरी जान आज शहानी सेट के पास किरिवी पड़ी हुई वो हीरा कालिया की कलाई पर बना हुआ है सोने की जंजीर में कायद करना है वो हीरो एक जान एक जाना है जने जने, जने जने जने, सिनम तूँ जाहा, मिरा जिलबाहा, सिनम तूँ जाहा, मिरा जिलबाहा, बंते हो नंचार, काहे दिल बढ़ जाए, बन से हो जाए नाहे दिल मर जाए खुश तो है तू हो जपास आई जो लगा कि आसे अरिखा मेरी ज़खे सेरे सरम तू जहाँ मेरा दिल जाए बन से हो जाए नाहे दिल मर जाए खुश तो है तू हो जपास आई जो लगा कि आसे अरिखा मेरी ज़खे हाँ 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 सनम तू ज़खा मेरा दिल ज़खा प्यार भी यही है प्यार भी यही है प्यार भी यही है आगया मजा चागया नशाद रंग लाग बेकरारी अब ये रात है हमारी अरे हम मेरी जाँ सिनम कुझ जाहा मेरा दिल बहाँ है जाने जाना ना हमान क्यों जाना आप गही नचाना चोड़ दो बहाना अब कही नचाना छोड़ दो बहाना दर न जाए राट रहर जाए बाद है खजब के शाम आज बढ़ के लेलो जाम आज अज़ाँ मेरी जाम सनम तू जाहां मेरा दुल बाबा है जाने जाना है जाने जाना देख चां रहे हो मुस्कुरा रहे हो देख चां रहे हो मुस्कुरा रहे हो तुपी ये लगे दिल लगे नहीं तुझ जो चाव उसम जो याद हमने तुझ किया है प्यारी अज़ा मेरी जाम है सनम तू जाहां मेरा दुल बाब बलते हो अंज़ाँ काहे दिल बर जाए बलते हो अंज़ाँ काहे दिल बर जाए खुश तो है तुहारे पास आई जो लगा कियास अज़ाँ मेरी जाम हुआ है तुम जो तुम चोंग है हीरे के पास क्या बख रही हो आज से मेरी नौकरी खब मुझे हिस्सा चाहिए फिफ्टी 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 जरा पीशे मुड़के तो देखो तुम्हारे जो दो बाप खड़े हैं तुम्हें फिफ्टी फिफ्टी करने के लिए क्यारा है झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर देखो मामी के अल आयू हमारी गरीबी की रातें अब खत्म होगी मा जरा उचकर देखो तो सही डॉलत का सूरज कैसा होता है मा मेरी तो रात में भी खत्म हो गए तेन भी खत्म हो गए मेना जिसे तुम अपनी छोड़ी बेहन समझती हो वो मेरी पेटी जरूर है तुम्हारी पैन नहीं है क्या कह रही हो मा बहुत साल पहले तुझे कहीं से कोई उठा कर लाया था और मेरे पास छोड़ गया था तुम ने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई बोले मा कैसे बताती बेटी वो कसाई मुझे जान की धमकी दे गया था लेकिन लेकिन आप मुझे डर कैसा वो वो बोले मा शिशा हां मा रहां पुम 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 थाए रहां झाल झाल म hypocrisy करे उन्हार प्रावका। सुर्वाप। किि अफ्किर रणास हाझ जयता हाझ जयता हाझ रहाझ झाल भो नू प्रॉटा जयता हा लुटात प्रॉटाँ कि, प्रॉब दो चो पिने घंग बाव और आई नगे लोगने अगर यह जाओं कि आगे तो आगे अगर जा तो प्रावाथ यह जाओं मैं तुम्हारी कामियाभी और अपने खुशी के लिए पी रहा हूं मैं तुम्हारी तारीफ करता हूं रावत के पास से वहीरा निकाल लाना उतना ही मुश्किल था जितना किसी शेर के जबड़ों में हाट डाल कर गोश्ट का टुकरा निकाल लेना अब तो मैं इस कुर्शी के खाबल हो गया हूं शाहनी सेट नाइग अभी नहीं आदर में न चाहरे हैं वह इतना ही नकली है जितने कि तुम्हारी काम्यावी नकली क्या क्या बगवास कर रहा तूं मैं सच कह रहां शानी से प्षाप में नहलाने से नकली हीरे असली नहीं हो जिस तरह गंगा में नाने से गदे इंसान नहीं हो जाए असली हीरा हुआ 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 इस हीरे को तो तुमने पहचान लिया से अब मेरी तरफ भी ज़रा गौर से देखो और पहचानने की कोशिश करो मैं वही कल्लू हुँ जिसे तुमने काल्या बना है मैंने सुना था कि इनसानों की तक्दीर आस्मानों पर बैटा भगवान लिखा करता है लेकिन मेरी तक्दीर तुमने लिखी है से मेरे भाई के हाथ कलम दरके अब इसके बाद ना तुम अपने हाथ ज्यादा चलाने की कोश आप अब इसकाव कि अब आप आप अब बाओ तो हर वक्त हर जगा मैं उन्हें कार्ट के रख दूंगा कुचल के रख दूंगा कि अब कुछ देर के बाद यह और जाएंगी मैं फिर देखने हूंगा तब तक इन्हें आप हर दो गंटे के बाद यह दवाईया देते रहिएगा थैंक यू ड़क्टर मैं जब अब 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 क्या देख रहे हो काता आज वो देख रहा हूं जो परसों से आपकी आँखों में कभी नहीं देखा खौपी है उमीद भी है और प्यार भी है जब बिटिया बीमार पड़ी थी तो आपने तीन दिन और तीन राते इसी तरह कुर्सी पर बैठे बैठे गुजार दी हाँ काका रानी आज होती तो शायद इतनी बड़ी होती नजाने अब वो कहा है किस हाल में है काका जी इसका ख्याल अब दो दो खेंटे पाद दवाई पिलाते हैं जी अच्छा तुम्हारी बीवी का क्या आल अभी कुप अच्छी सर इस्पिताल से लॉट आई है जब तुम्हारी पेटी मधान में पास हो गई वो तो पिछले साले पास हो गई थी अब तो कॉले जाने लगी है जब कि अज अपनी जेलर साब को क्या होगे सतनाम कि आज पहली बार मैं नहीं देखा उनकी आखों में अंगारी नहीं आवाज में उलोहा नहीं है अच पहली बार उन्होंने हमें इंसान समझा है और खुद इंसानों के तरह बाते की काका काका जी साथ वो लड़की कहा है जी वो तो चली गई कहां मालूम नहीं साथ तुमने उसे जाने क्यों दिया मैं मैंने कहां जाने दिया साहब मैं तो सरफ चाय बनाने के लिए आपे बाद गयी गया था वापस आया तो वह जा चुकी थी मैं तो अपने आप को कोस रहाओं कि मैं यहां से गयी क्यों है तॉरि काका तुम्हारा कोई दोश नहीं, वो अगर रहती भी तो कितने दिन रहती, अपनी बेटियां उम्र भर घर में नहीं रहती, एक न एक दिन चली जाती, और फिर उसका तो कोई रिष्टा भी नहीं था, ना मुझ से, ना इस घर से, माजी समान तयार है, यही रख तो, बड़ी तयारियां हो रहें, भावी, कहां जा रही हो? मैं नहीं जा रही हूँ, तुम जा रहे हो, कहां? मुनी के पास, यह दखो उसके चिठीयां, हर चिठी में एक ही सवाल होता है, मेरे चाचो मुझ से मिलने कब आ रहे हैं? मेरा बस चले तो मैं आर रपते चला जाओ उसस तुमारे चक्कर खतम होंगे, जैने कब तुम आराम से मेरे पास रह सकोगे? बहुत जल्दी भावी, बहुत जल्दी दुनिया से मुझे कुछ हिसाब चुकाने है, एक बार चुक गए, उसके बाद आराम ही आराम है स्कूल चुड़ की तब मैं जा रही हूँ, तुम क्यों रो रही हो? तुम चारी हो ना? इसकी रो रही हूं? मत रहो जिंदगी के हर मोल पर इंसान के सामने दो रास्ते आते हैं, एक अच्छाए का, एक बुराई का मैं बुराई के रास्ते पर चल रही थी मगर मरती हुई मा को वचन दिया कि मैं वह रास्ता छोड़ दूंगी इसलिए मदर मैं अपनी बेहन रीना की फीज तब दे सकती थी अब नहीं दे सकती अपना दिल छोटा ना करो बेटी तुम उसके सामने बैठी हो जो गौड का बेटा है और गौड उसकी मदद जरूर करता है जो अपनी मदद खुद करने का फैसला करते हैं मुझे यकीन है कि तुम्हारे जाने से पहले वो तुम्हारी मदद के लिए कोई रहमत का फरिष्टा जरूर भेजदेगा मुझे अपने गाट पर पूरा यकीन है मगर मुझे ये मालूम नहीं था कि वो अपने उंचे आस्मानी महल में बैठा हुआ अपने बंदों की दुआ इतने जल्दी सुन लेगा मैं समझा नहीं मदे मैंने अभी अभी उसे आवाज दी कहा फॉरन एक ग्रहमत का फरिष्टा भेज दो हार उसे भेज दिया फरिष्टा कहां है फरिष्टा मेरे सामने खड़ा है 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 जिसकी एक मुस्कान पर हम जान लुटा सकते हैं उसकी आखों में आशी महां देखिए वो मजब आपगा युटा है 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 गए शूर नहीं कि गो आपको भी रोनने में उसकीशच्छ अपको देने गई है है को आपके स्कूल की सथे दिगे ए अवा ब развolen suggestion का जैवाब कर चूड़कर कर कहीं का ऐा भी दर इस कोण ऑली आपने मेरी फिस्दे दी मैंने नहीं दी इन्होंने दी आप आप मेरे साथ वो करेंगे जो आपने किया है वो मुझे भी मालूम नहीं था मैंने क्या किया है आपने एक दान दिया है आपको मालूम हो कि वो दान आकर मेरी चोली में गिरा है उसे आप वापस लेना नहीं चाहेंगे जीने मदर सुपीरे ने आपके सारी कहानी मुझे सुना दिया या आप की नरे मेरी काहनी मिलती और नहीं विलती है हम दोना कि रास्ते पर चल रहे थे और आपके जिंदीगी में इसक्राम आप ऐखानी तो में तो एक ऐसे मॉकाम पर पहुँच गया किया हूं जान के अन्सक्राइप मेरी वापसि का कोई रास्ता ने रास्ता तो मेरे लिए भी कोई नहीं था लेकिन नजाने कहां से आप आ गये मेरी पटकी हुई खोई हुई जिन्दगी को बचाने के लिए आप गौर से देखेंगी तो आपको इसमें भी मेरी खुद्गर्जी नजर आएगी मैंने आपको नहीं अपने आपको बचाया है मैं दो समझता था कि मेरा सब कुछ लुट गया है लेकिन यह आने के बाद मालू हुआ कि सब कुछ लुट जाने के बाद भी कुछ बाकी बचा है थोड़ी से इंसानियत थोड़ी से अच्छाई है अच्छा वह किसी के काम हागी है मैं आपसे पहले भी मिल चुकी हूं लेकिन आज ऐसा लगता है जैसे किसी दूसरे आदमी से मिल रही हूं आज मेरी भी मुलाकात एक ऐसे इंसान से हुई है जो मेरे लिए बिल्कुल अंजान बिल्कुल बेगाना हो गया था आज बहुत मुद्द बहुत अर्से के बाद मैं अपने आपसे मिल रहा हूं जब से तुम को देखा देखा ही करते है तुम ही पुछ बतलाओ इसको क्या कहते है जब से तुम को देखा चीसे हैं मरते हैं तुम ही कुछ बतलाओ इसको क्या कहते है L O V E L.O.B.E. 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 जब से तुमको देखा, चीते हैं मरते हैं तुम ही कुछ बतलाओ, इसको क्या कहते हैं L.O.B.E. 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 तुम मिल गए तो बदल गए दिन जीवन के आकी जाए ना भाहार कभी अपने जवन से तुम मिल गए तो बदल गए जिन जी बनके आगे जाए ना पहार तोगी अपने जमन से जो भी चाह वो ही पाया अपनी यही जिन्दगी लो वी जब चैसे तुम को देखा तीसे हैं मरते हैं तुम ही कुछ बतलाओ इसको क्या पहते हैं लो वी जी एलो वी एलो वी एलो वी जागेर सिंग जी येस आप कमाल पहुच गया है गुड वेरी वेरी गुड गुड बतलाओी करते हैं कर दो कर दो कर दो करें तो हुआ है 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 बाद है वाइवा किस अदा से आपने ग्लास दातों में उठाए अब काम मेरा भी कर दीजिए उस कैबन में मेरा ब्रीफ केस रखा है इसमें आपके लिए तौफा रखा जाए उठा लिजिए कि यह थे जागिर सिंग्ग हमारे डॉक्स के बेताज बादशाह कि डॉक्स पर माल उतरता था हमारा और ले जाता था है इंका बाप कालिया और जो हाल डॉक्स का है वही हाल मडाइलिंड का भी है बाहर के मुलकों से सोना चलता हमारे लिए और पहुंच जाता है सीधा कालिया के पास और यह मडाइलिंड वाले यह किनारे पर बैटके मच्चिया पकड़ते हैं यह लोग आज तक यह सब हुआ ठीक है अगर फिर कभी हुआ तो तुम लोगों कभी वहाल होगा जो इस वक्त जागिर सिंका हुआ कर आम करो मेरे तरफ आगे फाटे मत देखो यह तो सोचो कि कालिया को किस तरह जेर किया जाए वह आसमान से उत्रावावा कोई फरिस्ता नहीं है मिटी का बनावा एक पुतला है तुम्हारी तरह मेरी तरह और हर मिटी के तोड़ा सकता है उसमें कहीं न कहीं कोई न कोई कमजोरी होती है कालिया की कम्जोरी तलाश करो है उसकी कमजोरी कि हमारी ताकत है मेरी सबसे बड़ी कम्जोरी 6 Six और तुम इस तरह जाओगी भावी के पास तो किस तरह जाओंगी यह लेबास तो विलकुल नहीं चलेगा जो चिपाता कम है दिखाता ज्यादा लो यह साड़ी पर हाँ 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 मैं तैयार हूं हुआ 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 इस लुट के बड़ाद हो गया बेडा करक हो गया क्यों क्या हुआ यह है यह साड़ी पैनी आपने हम मालम होता कोई पगड़ी लपेट ली चारण तरफ लाई मैं बताता हूं साड़ी कैसे बांदी जाती इस नुमाइश पश्चिम की आदा है शर्म हिंदुस्तान का कहना और मेरी भावी की से बहुत पसंद भावी भावी वह आ गई कौन आ गई वही जिसके बार है मैंने तुम से कल बाहर क्यों खड़ा रखा है अंदर लिया अच्छा तो यही है वो जिसकी तारीफ सुनते सुनते हमारे कान पक गए पसंद नहीं है क्यों पसंद बाद में आएगी पहले हम देख तो लें इसने मुझ क्यों ठाक रखा है चेहरे पर कुई दागवाग है क्या जी नहीं तो है ना चांद का टुकड़ा तुझे सूर्द की रोश्नी में कुछ दिखाई नहीं देता चांद को क्या देखेगा च पर चुर्द तो ठीक है मगर सीरत का पता बाद में चलता है अरे बहुत पड़ी लिखिया यह भाभी लोग तो भी एमें पास होते ना इसने तो में टी आर आइसी सब कुछ किया हुआ है मैं तो जानना चाहती हूं घर के काम में इसके हाथ चलते हैं यह नहीं हाथ तो इसक कुछ पूछा मत तुम हो तुम चुप रहो जो कुछ पूछना मैं खुद पूछ लूँगी बुरा मतमाना बहना आदमी जब सोना खरीद में निकलता है तो सबसे पहले उस अच्छी तरह पर रखता है अब यह बता तुम्हें खाना बनाना आता है खाना अरे दुनिया का खाना है जो होै बनाना नहीं जनती देसी हाण अंगरेजी खाना चीनी खाना रूसी कान दस किसम की तो यह पलती बीस किसम की बिर्याणी और जो हमें पसंद है वो तो यह को बना ती ओमलेट सब्सक्ण से unit बनाओ дости कर दो, कर दो कर दो कर दो लिए को कर दो लुब अचिए वीजर लोर हा गार लोर्ड यार्ड वो हा राम लोग मेर दो अपनरे लोर हा वार वो कर दो रो भीम झाल झाल अरे यह क्या किया तुमने भाबी यह आज बुजारी बहुत घबराई हुए इसलिए भूल हो गई हो गई पास हो गई या फेल पास हो गई भावी अरे पास हो गई है पास हो गई है अधिक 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 क्या बात है आज सब्सक्राइब दुकान बदब रहे हम तो फूल लेने के लिए आए थे साथ फूल तो नाम का भी नहीं बचा एक ग्राक आया था सारी दुकान खरीद के ले गया ऐसा कौन सा शौकीन पैदा हो गया है बंबई शहर में एक ही तो शौकीन है साथ कालिया में गल्धसटा वानती जैंसा फूलों का बंता है साथ फूल अपने पास है नहीं लेकिन ये सबya स्वूल सांफ Nh었 ये साथ कोई नयाने आया है बंबई में में यह तो आप म happierया कालिया सब का नाम आज बच्चे-बच्चे की जबान पर है ठीक है दरूर पहुंचाएंगे को जिए कि मिया एड्रस प्लीज ये बीटेन बेन नेविस गॉर्डन रोड ओकी दरूर पहुंचाएंगे कैने हेल्पी सर्थ आप चाहें भी तो मेरी मदद नहीं कर सकती घर से निकला था एक छोटा सा गुलदस्ता खरीदने लेकि लगता है शहर के सारे फूल बिग चुकी है और उन सब का खरीदा रेक ही है गालिया जी हां आप जानते हैं उन्हें नहीं जानता तो नहीं लेकिन ज का बादशाह है जिस तरह ये शत्रंच का बादशाह है शत्रंच में प्यादे मारे जाते हैं घोड़े मारे जाते हैं हाथी मारे जाते हैं मगर बादशाह आखिर तक सरामत रहता है सर एक कालिया मेरी जेल में आया था सोचता हूं कहीं ये कालिया वही तो नहीं पिर ख्यार इतनी देर में बादशा कैसे बन गया तो खुद ही चल कर देखिए ना गालिया आज पार्टी दे रहा है उसकी जुरत देखिए कि उसने मुझे भी कार्ट बेजा है और लिखा है कि अकेले मताईएगा अपने साथ पूरी फल्टन लेकर आईएगा पूरा अकालिया जिससे आप मिलना चाहते थे कि मभारकों बेटे देख भी लिया और पैचान भी लिया उसने जेल की कोट्री से इस महल तक का फासला बहुत चल्दी तैकर लिया है मैंने कुछ और भी देखा है अस्पी साथ चे शायद आपने नहीं देखा आज की दुनिया में चुर्म कितना काम्याब है और कानून कितना बेबरस मैं आपको बुलाना भूल गया लेकर अच्छा वाप आगया कभी मैं आपका मेहमान था आज आज आप मेरे मेहमान फिस्की थैंक यू जेलर साब आपको अफसोस तो जरूर होगा मैं आपके यहां जादा दिन न रह सका और आप मेरी वो खातिर न कर सके जो आप करना चाहते थे इसके मौके और भी मिलेंगे लेकिन इस वक्त हम उससे मिलना चाहते हैं जिसके लिए आप सारे शायर के फूल खरीद लाएं हैं और हम एक फूल ना खरीद सके किसी के लिए तैंक यू बेरी माच जेलर साब ये शालनी है जिससे मेरी शादी होने वाली है मैं इन से पहले भी मिल चुका हूँ अब ये होश में नहीं थी उसके बाद आज मुलाकात हुई है लेकिन मालम होता है कि ये होश में अब भी नहीं है होश में तो आप नहीं है जेलर साब वरना ऐसे मौके पर ऐसी बात ना करते हैं ताश मैं कह सकता वेठी कि जब तक दुनिया में चांद और सूरज हैं तुम्हारी मांग में सुहाग के सितारे जखमगाते रहें लेकिन क्या करूं मैं वो देख सकता हूं जो ये नहीं देख सकती है जो तुम भी नहीं देख सकते हैं लोग जब काम्याबी के घोड़े पर सवार सोने की बनी हुई सालक पर तौड़ते हैं तो वह ये भूल जाते हैं कि ये सालक जेल की काल कोशी में खत्म होती है या फांसी के पक्ते पर तो एक बात हमारी भी सुन लीजे जेलर साथ क्या नजा की तकलीफों में मज़ा जब मौत ना आए जवानी में क्या लुद्फ जनाजा उठने का हर गाम पे जब मातम नहुआ तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीने के अंदाज दिखा देंगे तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीने के अंदाज दिखा देंगे माना के अंदेरों के गहरे हैं बहुत साएं पर गम है यहां किसको आती है तो रात आएं हम रात के सीने में एक शम अचला देंगे तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीने के अंदाज दिखा देंगे हम तो हैं दिल वाले अंजर से नहीं मरते हम तो हैं दिल वाले अंजर से नहीं मरते हम खुल्कों के तैजी हैं सूली से नहीं दर से फूली को भी खुटों की संजीर बना देंगे तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीने के संजीर बना देंगे जा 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 ला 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 ई आहले जहां तुम को दपर relating की थीओ बीमारी है एहले जहां तुमको रखरत की है बीमारी भड़ताया गरोशाले भरतात रोचिंगारी हम प्यार की शबनम से हर आख उचा देंगे तुम साथ हो जब अबने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीनेगे अन्दा सिखा देंगे तुम साथ हो जब अबने दुनिया को दिखा देंगे हम मौत को जीनेगे अन्दा सिखा देंगे तुम साथ हो जब अबने दुनिया को दिखा देंगे मैं आप तुझी देगी अन्या सिखाने के अन्या सिखाने के अन्या सिखाने के मैं आया तुथा कालिया से मिले अब लगता है मैं अगर पर नहीं है वाहर गए है काम से चल्य कालिया नामिला नशैय आपसे तो मुलाकात हो गई कि पहले जब मैं आपossaических दू क्या हाल την त्यों और आज कि हम आप लोग भी कहां से कहां पउच गया हम जहां भी से आपकी महरबानी से कालकि मेहनत से पहुंचे गलत मेहनत से इनसान सिर्फ जोपणिया बना सकता है ऐसे आलिशान महल नहीं खड़ कर सकता मैं इस लिए जानता हूं कि मैं खुद एक ऐसे महल में रहता हूं हूँ तौलत का पेड़ जब भी उगता है पापकी जमीन में ही उगता है अन्हएं लगता है बावी को जूटी कहानियां से रहता और भावी मांती रहती हुआ जाता है जेल में तब सक खेल स्वार tomorrow अगर बातों पर आपको बरूसा नहीं तो नियुक्त किसी भी जेल या किसी भी थाने में जाके पूछ लिजे वहां के रिजिस्ट्रों में उसकी जिन्दीगी की पूरी धर्म कथा लिक्ट लिक्ट क्या को मोब किये कैary तुमने तो बो किया स्वेगानों ने नहीं किया उन्हों सिर्फ काटते मेरे पती के तुमने तो दिल स्ज़ी जैि लए और सबने के छोड़ा ही क्या है कि मेरी जिंदगी का उज़ना तो चला ही गया ऑनके साथ लेकिन तुम्हारे विश्वास का तिया ठीर पीचलता रहा आज वो भी बुझ गया मैं तुम्हारे भाईय को राम समस्टी थी और तुम्हें लक्ष्मन, मुझे क्या मालूम था कि मेरा लक्ष्मन कंका रावन बन चुका है भाभी पीट जाने दो तुम्हें तो मेरे सोने की लंका मुबारक हो हूं आःता है वाषा और बचोर्ण को आह था है यह तो तो मैं जूटी कहाने सुना किया है भूरन बर्टाकी हो क्या है को चुह क्या है को ही साहरी पाप सरे Claus नही था नहीं एड के सा आदमी सिर्व छोपड़े बना सकता बावी ऐसे शांदार महल नहीं खड़े कर सकता बस करो भाईया बस तुम अपने भाईया की भाशा भी भूल गए हो उनके खुनियों की भाशा बोलने लगे हो अब में इस नर्क में एक मिनिट और नहीं रुख सकती यह नर्क है तो वह स् में खशाम के चल्वोच सकती है बस्तकी में आतरु खरना जासकिते हैं मगरें खब्undयार को और फैलाए हुआ हैुआ. पाब अरे खून में प्ञैपिय यह ऑना ही मेरी मागड़ में था पाप का जहर तो जुर्म की सुईयां चुबो चुबो कर मेरी रगों में भरा गया है और जब तक ये सारा जहर में अपने दुश्मनों के मूपे नहीं थूख देता मैं तो सोच भी नहीं सकता कि पुन्य क्या है और पाप क्या है तुम नहीं सोच सकते मैं सोच सकती है इसलिए मैं जा रही है तुमने घर के बाहर कदम रखा तो समझ लो मेरी लाश देखोगी तुमने कैसी सौगन डाल दी मैं घर के बाहर नहीं जा सकती घर के अंदर रह नहीं सकती तुम जैसे पापी के साथ पापी पाप के रास्ते से पलट जाए तो भी नहीं समझ लो बावी पापी पाप के रास्ते से पलट गया आज के बाद वो नहीं होगा जब देखोता रहे अब तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे ना बावी काल्या को छोड़कर कहीं भी जा सकती थी लेकिन अपने कल्लू को छोड़कर जाओँगी भी तो कहां जाओँगी याज जाओँगी याज जाओँगी काउन काल्या मैं तुमसे मिलना चाहता हूं कब और कहां जब और जहां तुम चाहते हो काल्या इस वक दस बजे हैं मड आइलंड के टूटे हुए गिर्जे के सामने क्या बजे मिल सकते हैं क्यों नहीं तुम आगें लेकिन अपनी गाडी के हैडलाइट्स ऑन रख हुए ठीक है मेरी गाड़ी निकालो अभी लाता हूं शानी सिट लेकिन आज गाड़ी तुम नहीं चलाओगे हम खुद क्योंकि जहां में आज जाना है अकेले जाना है आज में तुम्हारे साथ वही कर रहा हूं शानी सिट जो तुमने रवानी सिट के साथ किया था अपनी दुनिया का दस्तूर यहां ना कुर्सी दी जाती है ना ली जाती है सिर्फ जीनी जाती है यह क्या है आप मुझे नहीं ले जा रहे हैं शानी सेट शायद साथी की दुरूत पड़े है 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 तुम्हारी हरकत देखकर हमारा इरादा बदल गया है अब तुम और तुम्हार साथ ही दोनों मेरे साथ जाएंगे क्या हिए साथ की जाती है कुमोर्न हो लो में किंवार क्या बात रावत तुम बारवाल घड़ी को देखते हैं जीब ग्राइवर की नदर सडक पर रहनी चाहिए सब्सक्राइब देख रहा हूं कि गाड़ी एर कंडिशन्द है और तुम्हारे पसीने चूट रहें बात क्या है रावत ने कोई बात नहीं है रावत गाड़ी रोको बॉनेट खोलो रावत कि अब टुम्हारे खोलो थे खोलो रुम्हारे खोलो रहें है तुम हमें मारना चाहते थे बर्खुरदार तो कोई नई चाल सोची होती जो खेल तुमने खेला है इस खेल के तो हम पुराने उस्ताद है परतते हम अब मेरे और अपने द्रम्यान एक ऊपड़ा थे विभेला थे हुआप की लखिए थी तिम ने सदिखता है तो तुम्हारी मौत पे खत्म होती थी या मेरी मौत ऐस आस थाज में तुम्हें यह बदाने आया है कि मैं रखुन की लखी गारी तुमारे मथ की घड़ी तु बहुत नजदीगा चुकृति दुए दोसNeos को जिसने घड़ी की सुई को पीछे मोड़ दिया मगर यह मत समझना कि मैं तुम से हार गया हूँ आज मैं तुम्हारे सामने हत्यार डाल नहीं रहा हूँ मगर सानी से डरना उस दिन से जिस दिन तुम मुझे हत्यार उठाने के लिए मजबूर करोगे करतशा हुआ है है कघा सुल्ट प्रक्वारी जड़ार नहीं हुआ हुआ कर दो कि अनुक्यवारी में व्लूर वैद है कि अधु कि अधालत खून की सारी कहानी सुन चुकी है और दोनों तरफ की शाहदतें भी मुझ्जम ने खुद मेरा काम बहुत आसान कर दिया है मगतूल की लाश मिली तो कहां मिली खातिल के बाज़ों में चाकू पे जो निशान थे वो किसके थे मुझ्जम की उंग्लियों के खुन के धबे मिले तो कहां मिले मुझ्जम के कपड़ों पे इन कपड़ों को देखने के बाद इस पे शक नहीं रह जाता किस पेशावार मुझ्रिम ने सचमच खून की होली खेली है और मुझ्जम को यह बताने की कोई जरूरत नहीं कि ऐसा खूनी किस सजा का हक्दार होता है एक सॉर्य और ना कि ऐसा खूनी मौत की सजा का हक्दार होता है लेकिन जर्म साबित होना चाहिए कि मिलोड हमारे देश का कानून और इंसाफ दोनों इस बुनियाद पर खड़े हैं कि कठेरे में खड़ा हुआ मुल्जिम उस वक्त तक मुझरिम नहीं माना जा सकता जब तक जर्म साबित नहीं कर दिया जाता है मेरे काविल दोस्त ने जो गवा पेश कियें उनमेंसे एक गवाबी मौकाव वारदात पर मौजूद नहीं था किसी ने खून से पहले के किस से कहे तो किसी ने खून के बाद की दास्ता सुनाई खून के मुकदमे में सबसे कीमती बयान उस गवा का माना जाता है जिसने अपनी आँखों से खून होते हुए देखा हूँ जब तक ऐसा गवाप पेश नहीं किया जाता तब तक मुल्जिम उस सजा का हगदार नहीं हो सकता जो सजा मेरे दोस मुल्जिम के लिए मांग रहे हैं मैं अपने फादल दोस्त की बात की ताहित करता हूँ गतल के मुखदमे में चेश्म दीद गवाप की बहुत बड़ी खीमत होती है मुझे अफसूस है इससे पहले मैं ऐसा कोई गवाप पेश नहीं कर सका लेकिन इस वक्त मैं एक ऐसा गवाप पेश कर सकता हूँ यह वो गवाप जो खून के वक्त वहां मौजूद था और जिसने खून होते हुए अपनी आखों से देखा है कीता पे हाथ रखके कसम खाये जो भी कहेंगी सच कहेंगे सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगी है कि वह कि आप बता सकती हैं कि मुलजिम से आपका क्या रिष्टा है देवर भावी का कि यह सच है कि आप अपने देवर को अपने बेटे से बढ़कर मानती थी अब भी मानती हूं फिर भी आप कह सकती हैं कि आप ने खून होते हुए देखा और इसे करते हुए देखा की हाँ मुझे और कोई सवाल नी कुछ ला है क्यों वगील साथ मेरी भावी से कुछ नहीं बुचें जिन होटों ना या बैयान दिया है उन होटों से नकली WARS को मैं हमेशा भवान कि Come票 समझता है और अभी समझता है मेरी भावी ने जिन्दगी में हमेशा सच कहा है सच के सवा और कुछ नहीं का कि उन्होंने मुझे और ऐक वे दिम्स कि देख पने किया है यह खून इसके बाद मैं अपनी सफाई में और कुछ नहीं कहना चाहता हूँ सिर्फ एकबाल जर्म करना चाहता हूँ और मैं एकबाल जर्म करता हूँ यह खुम मैंने किया है मैंने किया है मैंने किया है मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था कालिया मैंने तुम्हें समझाया था काम्याबी के घोड़े पर सवार सोने की बनी हुई जिस सड़क पर तुम दौड़ रहे हो वह फासी के तक्ते पे खत्म होती है पासी के जिस तक्ते से आप मझे डरा रहे हैं जेलर साहब वो मैंने खुछ चुना है मेरी मौत का फैसला तो जज ने सिर्फ लिखा है लेकिन उस फैसले पे जिसने मौर लगाई है मैं अब भी उसे भगवान की तरह पूछता हूं मैंने तुम्हारी हर शर्त पूरी की है तु अब ही तो सिर्फ फासी की सजा सुनाई गई है जब तक कालिया फासी के तखते पर जूल नहीं जाता है मैं तुम्हारी बेटी वापस नहीं कर सकता है अब यह क्या है तुम्हारे कलू का कफन लाई हूं वो तुम्हें क्या समिचता था और तुम क्या निकली उसने तुम्हें कहां से कहां तक पहुंचा दिया और तुम्हें कहां से कहां तक पहुंचा दिया उसने तुम्हें क्या नहीं दिया था जो उसके दुश्मन ने तुम्हें दिया है मैं पूछने आई हूं मौत की मंडी मैं तुमने कल्लु की जान कितने में बेची है असकरो शालीनी बसकरो मैं पूछ के रहूंगी सोने की दूग का वो जो कुवां तुमारे अंदर है वो कितना गहरा है जो सिर्फ कल्लु की मौत या उसकी लाश से बरसकता है नहीं नहीं शालीनी वो सके तो ये कपन मुझे ही पैना दो और मुझे जिन्दा ही बिठा दो चलती हुई चिता पर मैं इसी सजा की हक्तार हूँ कि मेरा कलू कार्ण कोढ़ा है मेरी बेटी के गल्ल पर अब तक शानी सेट की चुरी धरी उई है क्या बावी ने जो किया वो ठीक किया शालनी शानी सेट ने जो काने शूरू कि वो यहां खत्मी होती कि यहां से शुरू होती है कि कहानी का पहला शब्द उसने लिखा है कि आखरी लब्स मैं लिखूंगा मुलाकात का वक्त खतम हो गया है कि आखरी लहारी लगा है मुलाकात हाथ बहसके, वक्त का वी हाथ नहां बहुंगा आज तुमने बड़ी उची छलांग लगाई है कालिया तक बीर सिंग की जेल से भागने की कोशिश कई कैदियों ने की लेकिन जितनी दूर तुम पहुँच गए हो आज इतनी दूर पहले कोई नहीं पहुँचा आजादी हर कैदी का खुआप होती है लेकिन अभी अभी तुम्हारे अंदर खुण की हर बूंग और बार तुम्हारे शरीर का रोम चीखेगा और कहेगा कालिया तुमने ये खुआप देखा तो कुछ देखा इसे सर से पाउं तक इतना लोहा पहना दो कि उसके बाद ना तो ये बगावत के लिए सर उठा सके ना आजादी की तरफ कदम बढ़ा सके आपने अब तक जेल की जन्जीरों और सलाखों का लोहा देखा जिलर साब कालिया की हिम्मत का फौलाद नहीं देखा पैना दीजे मुझे सर से पाउं तक जन्जीरे चरवा दीजे जमीन से लेकर आस्मान तक लोहे की दीवारे कालिया हर दिवार फांके दिखा देगा जेलर साब हर संजीर तोड़कर दिखा देगा संजे इसे सर से पाउं तक इतना लोहा पहना दो कि उसके बाद ना तो ये बगावत के लिए सर उठा सके ना अजादी की तरफ कदम बढ़ाता है कर दोड़ कि अखर सबदान के अखर से ज cansा ये दो एक दो को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कौन किसी को बांद सका सैयाद तो एक दीवाना है तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कौन किसी को बांद सका सैयाद तो एक दीवाना है तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कर दोड़ जाना है अंगराई लेकर दे जागी है नौजवानी अंगराई लेकर के जागी है नौजवानी सपने नए है और जंजीर है पुरानी पहरेदार फाके से परसो राम धड़ा के से होशे यार भै सब होशे यार रात अन्धेरी रुदबरखा और गाफिल सारा जमाना है तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कौन किसी तो पान सका सैयाद तो एक दिवाना है तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन अर पंची को उड़ जाना है कर दोड़ के दिन अर एक दोड़ जाना है किड़की से दुखता है चाउंका नहीं हवा का हिल जाएं दीवारे ऐसा करो धमाका किड़की से दुखता है चाउंका नहीं हवा का हिल जाएं दीवारे ऐसा करो धमाका बोले ढोल ताशे से परसो राम धड़ाके से होशया वैं सब होशया देखके भी ना कोई देखे ऐसा कुछ रंग जमाना है तोड़के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कौन किसी को बाद सका सैयाद तो एक दीवाना है तोड़के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कहें दो शिकारी से बन्दा लगा के देखे कहें दो शिकारी से बन्दा लगा के देखे अब जिसमें हिम्मत हो रस्ते में आ के देखे निकला शेर हां के से परसो राम धणा के से जाने वाले को जाना है और सीना तान के जाना है कोड के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कोड के पिंजरा एक ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कौन किसी को ना एक दिन पंची को उड़ जाना है कोड़ पंची कोपू पंची को उड़ जाना है जजको इज से औरी पर फ़्योर कबने, से और प्राइबम कर दो खशातरू हुए ए बाहँद, गनुद Aladdin झाल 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 पाट कर दो पाट, पाट! पाट, पाट, पाट! पाट! एाट! आपकी रफ़तार मौत की रफ़तार से कम निकली जेलर साहब कालिया जेल से भी आजाद हो गया मैं कालिया को जिन्दा कानून के हवाले करना चाहता था उसने इस तरह मरकर मेरे साथ बड़ा जलुम किया है लेकिन मुझे तुम्हारे साथ पूरी हमदर्दी है और मुझे तुमसे हमदर्दी है जेलर साथ वक्त की बिसात पे किसमत ने जो महरे बेचाय थे जेलर साब उनका रुख प्रट गया है अगर आपने एक कदम भी मेरा पीछा किया है तो इसके अंदर जितना लोहा है आपके अंदर कर दो का मैं इस रिवालवर से निकला हुआ सारा लोहा निकल जाओंगा लेकिन अपनी जगह से नहीं आटूँगा तुम मेरी जेल से भागे हुए कैदी हो और मेरा फर्ज है कि मैं तुमें ग्रिफतार करूं और उसी जगह वापस पहुँचा दूँ जहां से कि तुम भाग कर आई हो जिस तरह आप अपने फर्ज से मजबूर है जिलर साब उसी तरह मैं भी अपने फर्ज से मजबूर हूँ कि मोहरों का रुख एक बार फिर पलट गया गालिया अब तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो इसके अंदर जितना लोहा है तुम्हारे अंदर काड़ दूआ तो आतिश ये दोजक से डराता है जिने वो आपको पी जाते हैं पानी करके चला दीजे गुली आप तो खून की एक लकीर का पीछा करते वह यहां आए थे मुझे आज अगर अपने खून की नेर में तैर के भी जाना पड़े तो भी जाके दिखा दूँगा क्यूंकि आप ननीसी जान हां इनकी भावी की बेटी जिसकी जान बचाने के लिए भावी ने खून का जुठा इल्जाम अपने देवर पर धर दिया और देवर ने उसे कबूल कर लिया अगर यह कहानी भी आपको जूटी लगती है तो आपको जो करना है कर लीजे मैं जा रहू हुआ हु तो मैंने भी किसी भेड का दूद नहीं पिया उस ननीसी जान का जिकर करके तुमने मेरे दिल का वो तार छेड़ दिया है जो कह रहा है रगवीर सिंग आज तुम वुच्वा खेल दो जो तुमने पहले कभी नहीं खेला जहां तुम जा रहे हो कालिया मैं वहां तुमारे स तुमारा बाप शानी का है बता वरना गोली चल गई तो सारा अता पता पूछ कर वापस आजागी बता झाल झाल कि अगा वड़ा दिए अगाए आगा प्रॉड़ा प्रॉब एगा प्रॉड़ा उख है प्रशानी सेट और लेचलो मुझे मुनी के पास बत्रशानी सेट नहीं के तुचर मुझे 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 पास और लेचलो मुझे मुझे जीतारा खंचे मुझे तुचर मुझे पास हुआ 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 हु कि तुमने जितनी आतिश बाजी करनी थी कालिया कर ली जहां तुम इस वक्त खड़े हो वहां मौत की बिशाथ बिशाइए तुम मर्द के बच्चे का मैं तो समने आओ अब पहली चाल चलो अपनी कि खेल तो बाद में शुरू होगा पहले यह तो देख लो बाजी पर दाओ क्या लगा है तुमारा तुमने अकल की बात की का लिया जो वापस सफेद खाने पर आ गया नहीं तो मुन्नी आठे की तरह पिसके रह गई होते हैं अब एक नजर उदर भी देख लो खबरदार कालिया कादम आगे मत बलाना इस पूरी बिसाथ पास सिर्फ वो सफेद खाना जिन्दगी का है बाकी सारे खाने मौत के हैं पूल कर भी अगर तुम्हारा पाओ उस लाल खाने में पढ़ गया तुम्हारी मुन्नी नहीं बचेगी और अगर इस हरे खाने में पढ तुम उस सफेद खाने में रहो इस खेल का एक और काईदा भी सुन लो इसमें सारी चाले मैं चलूँगा और तुम एक चाल भी नहीं चल सकोगे आज मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि यहाथ किस लोहे का बना है जिसे तुम काटना चाहते थे अगर तुमने अगर हाथ उठाने की कोशिश की तो यह तनी हुई बंदू के तुम में इतना च्छेथ कर देंगी कि तुम गिन भी नहीं सखोगे यह पहला सैंपल उस चोरी के लिए है जो तुमने मेरे घर में की इसलिए जरा नवन था कि यह दूसरा सैंपल उसाथ के लिए जो तुमने मेरे कारखाने में लगाई इसलिए जरा सख था और यह उस अनमोल हीरे के लिए था जो तुमारी जिन्दगी की सबसे बड़ी जीत थी और मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी हार और यह सुनेरी गूसे वो सोने के लिए थे जो डॉक्स पर उत्रा तो था मेरे लिए लेकिन पहुंच गया तुम्हारे गोड़ा अभी से लड़कराएं लगे बर्खुरदार अभी तो मुझे बहुत से हिसाब चुकता करने हैं तुम्हारा हिसाब अगर मेरी मौत से चुकता हो तो चुकाल उशानी सेथ मगर इन मासुमों को छोड़ा हूँ और खुद मैं फांसी के तखते पर चड़ जाओं नहीं कालिया नहीं मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं मौत के बाजार में अपनी जान की कीमत हर दूसरे की जान से ज्यादा होती है तुम्हारे जैसे कमीने को प्यारी होती होगी अपनी जान भी ले रहा हूं मैं आहिस्ता आहिस्ता कि अ-फारे है जाबाश काले मौनी को तुमने बचा लिया अब अपने भाबी की जिन्दगी का ढूपता हुआ सूरज तुम अपनी आखोसे देखोगे है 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 अपने आदमें उसे कहो के बंदू के भेंग दें कि कलू बस मेरे लिए अब एक ही काम बाखी रह गया है कि तो मैं हद्कड़ी पहना और वहां पहुचा दूं जहां तुम अपने जुर्म के लिए इस बेगुना को फांसी लगवाने वाले थे रिवॉल्वर फैंक दीजे जेलर साहब तो यहां पर एक जान चली जाएगी शाबाज खड़क सिंग तुमने इस कहानी को फिर एक नया मोर दे दिया कि बांदो इन लोगों कि मम्मी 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 कि आपको याद है जेलर साहब कि आज से बीस बरस पहले आपका एक कैदी कि आपकी बेटी को आपके घर से उठाके ले गया था कि अधर गोर से देखिए मेरी तरफ जेलर साहब कि वह कैदी आपके सामने खड़ा है कि जस्वंत हाँ जेलर साहब कि क्या आप जानना नहीं चाहेंगे कि आपकी प्यारी नन्नी मुनी बेटी कहां कि कहां है मेरी बेटी कि यहीं मेरी बीटिया मेरी बीटिया मेरी बीटिया मेरी इसानी पिताजी आपकाट आज मैं कितना खुछ हूँ पुझाए मुलाकात का वक्त ख़त्म हो गया ऐसी एक मुलाकात आज से बीज बरस पहले एक कैदी और उसकी बीवी के बीच हो रही थी तब आपका हंटर चला था और आपकी आवाज आई थी मुलाकात का वक्त खत्म हो गया मगरा आपका हंटर चमड़े का नहीं था आख का था इतने बरस बीद गए लेकिन आज तक मेरी पीट पर दर्द के अंगारे देखते हैं आज वह अंगारे ठंड़े हो जाएंगे जब मेरा हंटर आपकी मोटी खाल नहीं उधड़ेगा आपकी बेटी की फूल जैसी नाजक खाल को धूंद के रख देगा जलाद काहिंटा यज मम्मी, मम्मी आजाब्ध आएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए तुम्हें जितनी चालें चलनी थी चल चुके शानी सेट, हम मेरी भरी है जोर्म की शत्रांज तुमी ने मझे सिखाई है शानी सेट, मैं तो एक मामूली प्यादा था, जो सिर्फ एक खर चलता था और मार खाजाता था तुमी ने मुझे वजीर बनाया, जिसकी पंच चालों तरफ होती है, मार भी जिसकी चालों तरफ होती है, जैसे ये मार ये पहली मार उन पांच सो रुपाउं के लिए है, जो तुमने एक तवाइफ को दे दिये, लेकिन मुझे नहीं ती है और ये मेरे भाई के मौत के लिए, जिसने मुझे सिखाया कि इस दुनिया में इंसानियत से बढ़कर और कोई चीज नहीं और ये उस इंसान की मौत के लिए जो कभी मैं था, कल लोगा, एक सीधा साधा आदमी, जिसे तुमने अपने जैसा बना दिया, एक शेताम आई, तुम्हारी सबसे आसान मौत तो यह होगी, कि मैं तुम्हें एक ही च्टके में खत्म करता। मगर मैं एइसां महीं करूगा, मैं जान लूगा जरूर, लेकिन आहस्ता, आहस्ता कुछ धुर्ट कुछ धुर्ट हमके मैं तुमें गिरिफितार करתा हुं शाहित और अब महें लेकर चलता हूं जहां तुम्हारी असasedLA है हैं तो यही दो मांगना तुम जेल में जाओ घॉhl बियर सिंग की जेल में नजाओ ऐचीबे साहब आप मुझे लेकर जाएंगे बाहर चलिए चलिए पैटी आज मैं अपना कैदी तुम्हारे हावाले कर रहा हूँ लेगने से बहुत जकड के पकड के रखना कैसे भाग जाने के इसकी पुरानी आदत है एक बात आपसे पूछनी थी नए जेलर साब मुगतार सिंग के नाम सुना है आपने नहीं अरे फिर क्या सुना आपने मुगतार सिंग वो आदमी है जिसके नाम से सारी दुनिया जब से तुम को देखा चीसे हैं मरते हैं तुम ही कुछ बत्राओ इसको क्या कहते हैं A-O-V-E A-O-V-E A-O-V-E